पूरे के दिए किसे हैं आप लोग सब मस्तों होंगे हम भी एकडमobra़ है आज हमारे फार्म पे निपछ इस्टम का इस्टॉलेशन हो रहा निपल सिस्टम होता क्या है कैसे इसका जूज होता है क्या इसकी इसको इस्टॉल करने में क्या इसका इन्वेस्टमेंट है और कैसे इसका इस्टॉलेशन होता है उसकी पूरी जानकारी है आज हम आपको इस वीडियो के अंदर देंगे तो गाइस बने रहे हमारी वीडियो के साथ, हम आपको निपन सिस्थम के पूरी जानकारी, A to Z पूरी जानकारी हम आज आपको इस वीडियो में देने वाले हैं गाइज यह देखे गाइस निपन सिस्थम का इंस्टोलेशन हो रहा है अपल सिस्टम है यह गाइज मुर्गा एक चौंस मारके पानी पीए गाइज से पानी लिटर में गिरने के चांसे मिनिमम हो जाता है सो वेस्टेज भी नहीं होता पानी का प्रेश वाटर पीटा तो आज हम आपको मिलाने वाले हैं हमारे टेकनीशन हैं महरास्टा से आ हैं मिस्टर वैजनात सो यह निपल सिस्टम को यही इंस्टॉल कर रहे हैं वाल को कमपनी से हैं सो हम जानेंगे कि यह निपल सिस्टम के बारे में पूरा मैंने बोला था जैसे कि आपको प्रॉमिस किया था कि निपल सिस्टम के बारे में हम आपको पूरा जानकारी देंगे सो हमारे मिस्टर वैजनात आपको निपल सिस्टम के बारे में समझाएंगे तो वेजनाच जी मैं आपसे हमारी ओडियन्स यह जानना चाहती है कि यह निपल सिस्टम के फाइदे क्यों है हम पॉल्टरी फार्म में निपल सिस्टम को क्यों इस्टॉल करें नुकसान होता है कि यह अपना निपल लाइन है तो इसमें पानी पीता है तो वही फ्रेश वाटर पीएगा फ्रेश वाटर पीएगा पानी नीचे नहीं गिरेगा और इसे हमारा जो है फाम में अमोनिया भी नहीं बने आपका कम हो जाएगा और इसे बड़ी आए होता है कि बिर्ट्स की ज्यादा बढ़ती है और बिमारी भी कम हो थी है और यह अपना रेगुलेटर है यह लाइन में प्रेशराइज करता है यहां से इनलेट कनेक्शन है अपना और यह जो फ्लेक्जिवर स्टेंट वर्जे इसमें आप छोटे वर्ट्स है उसके लिए छे इंच रख सकते हो बर्ट्स यह अपना लाइन का प्रेशर है वह आप यहां से बढ़ा सकते हो उसको प्लस या माइनस की दरब कर सकते हो यह यहां से आपका लाइन करना है उसको लूज करके इस पर लाना है अपने को यह फ्लेश मोड पर लाना है और यह और यह को बंद करना है और यहां से कि पूछ करना है फुछ कर ने विचे से पुछ करना है यह पीछे में इसके बाल वल हूं होथ दी नहीं यह प्रेशर अपन से पानी यह यह लाइन के नहीं हो जाए चैशक तो अभी इसमें मेरे ख्याल से आफ इस लास्ट मोटर नहीं लगेंगे फीडिंग लाइन की लिए मोट लगे इसके लिए वाटर्लाइं के सबीलेह लिए सो गईज यह है sok और सब्सक्राइब इस इस जो हमारी निपल लाइन होती है इससे बीस्स मिझोग सिर्फम लगेगा इस से जो यह लाइन है इसको उपर और और नीचे कर सकते हम देखे इस से घुमा के हम इसे उपर और नीचे कर सकते हैं अपनी रिक्वाइर्मेंट के हिसाब से चिक्स के एज के अनुसार उसकी हाइट के अनुसार उसको एड़ जैस कर सकते हैं जो हमें रिक्वाइर्मेंट है उसके हिसाब से और जब हम पामस तो इनपूरा उपर करके हम नीचे एजीली साब कर सकते हैं और देखे गाइस यह है water filter सो इससे water filter होके हमारे चूजू के पास जाएगा देखे हमारे जीलीया जी यहां पर काम पे लगे हैं देखते हैं इनसे जानते हैं क्या कर रहे हैं और किस चीज के लिए सब कुछ कर रहे हैं तो हम इनसे जानेंगे आजी सर क्या कर रहे हैं आज आज आप क्या कर रहे हैं क्यो केर जाल आगने केर्ड अच्छा कहती कान पाने क्या कियर सुनियो अ है यह यह जो दूब्डू ना यह ज़े डिला जो जो दूब्लू नाखो अच्छाज बूला बदियु आ पिष्ट मेंचा अच्छा अच्छा आस्व बोलो ना भी ड्रह ए क्वेट ती-ष्ट मेंचा ती तो दोस्तो साम हो चुकी है हम जा रहे हैं मार्केट थोड़ा भाव सामान लेकर आना है तो गाइज हम वीडियो भी आज यहीं पर एंड करने वाले हैं अगर हमारी वीडियो से कुछ भी आपको जानकारी मिलती हो कुछ भी इंफोमेटिव लगती हो हमारी वीडियो आपको प्लीज लाइक किजेगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजेगा सेर किजेगा अपनी दोस्तों के साथ और अच्छे अच्छे कमेंट करिएगा हमार एच्छे कि अिन्याक हमारे थीत हैंस कि वेगर हमारी हंट डेगथ आटादों किजेगा हमारी आपको अएक्राइब आखकरे किजेगा प्लू साथरा हमारे फिर ठसक्चे के सांभी अज्यो से अटिकशग सेंवारा है